हेलो प्रेंट्स आज के लेक्सर में हम क्म्प्यूटर नेटवर्क के बेजिक कंसेप्ट मतलब के हाउ टू प्रोवाइड एन आईपी अड्रेस के बारे में डिस्केशन करेंगे कि आप जानते केंप्यूटर नेटवर्क में जितने भी डिवाई उनको अईटेंटिफाइब करने के लिए एक बैस्ट ऑक्षण है डाईपी इड्रेस और वही आईपी अड्रेस के बेजीश पर ही आप उनको अईडेंटिफाइब कर सकते हैं क्लियर तो अब आईपी अड्रेस प्रोवाइड करने के लिए दो आप्शन है एक कि आप स्टेटी के लिए आईपी अड्रेस प्रोवाइड कर दे और सेकेंड कि आप डाइनेमिकली आईपी अड्रेस प्रोवाइड कर देने मा है या दीस सीप पतलत डाइनेमिकली सेशन में बढ़ेंगे यह DACP request पेरे नहीं successful होगी वह देखेंगे तो हमारे आज की lecture में हम यह देखेंगे कि server PCS को IP address कैसे provide करता है यह बहुत basic concept है मैं server पे click करता हूँ server पे जाने के पाद desktop पे जा रहा हूँ desktop में IP configuration यह किसका IP address यह सरवर का IP address है जिसके business पर आप server को find कर सकेंगे इसे प्लियर मैं देता हूँ 192.168.10.254 आप सोच रहांगे मैंने 10.254 क्यों दिया और उससे पहले आप जानते हैं कि यहां पर IP address की range कहां से कहां है कि क्लास C IP address उसके range होगी 192.168.10.0 से 192.168.10.254 मतलब यह 26 IP address आपके पास है उसका पर आप आईपी अड्रेस 192.168.10.0 तो मैं एटवर्क आड्रेस है 192.168.10.1 हम डिफॉल्ट गेटर पर यूस करते हैं तो अभी मैंने 10.254 क्यों यूस किया विकाज मेरे जितने भी एपेंडड़ PCA जितने भी जॉइंड PCA उसको अगर हम आईपी अड्रेस देने बार दुरू करो तो वहाँ पर आईपी अड्रेस बीच में से कोई ऐसा नहीं कि मैंने सर्वर को दे दिया इसलिए मैं ब्लॉक में से सर्वर को लास्ट आईपी अड्रेक दे रहो आप यहाँ है मैंने यह वाला इपेंड किया स्कोंको क्लोस करेंगे मेर आधीज जो क्रांगे सर्वर का नेम अगर आपको जो सर्वर्ल का डेम चेंज करने इंगे को यहां default gateway provider 192.168.10.1 DNS server अभी प्रवाइट है अब एक से क्या लिख है 192.168.10.0 से अब टू 192.168.10.25 मैं मैं मेरे IP address का ब्लॉप कहां से शुरू करना चाहूँ आगे के 140 समुझ भी मैं यूज नहीं करा हूँ मुझे अभी कहां से यूज करना है क्लियर, desktop मैं कहां करते हैं DSCP आप देख सकते हैं 106 क्यों विक्यों और 192.168.10.150 से बात करें 10.150 से कहां तक प्रवाइट कर सकते हैं 10.25 मज़ाब आपके कास किदना ब्लॉप हो गया 106 इसने यह आप 106 क्लियर, इसको मैं close करता हूँ अब मैं PC बता रहा हूँ, PC के अंदर जाता हूँ के desktop में IP configuration, static करेके DHCP, जैसे DHCP किया, कौन सा मिना मुझे IP address, जो आपको first IP address ना, 192.168.10.150, period, अब मैं second PC में जाता हूँ, यहाँ पर भी IP address DHCP में जाता हूँ, कौन सा मिना, 192.168.10.150, आपको statically लिखना नहीं रहा, आपको server में IP address, कौन से block में से देना, आपने server को guide कर दिया था, similarly third PC में, same process, desktop IP configuration DHCP, अपको 10.154, अब मैं यहाँ पर चले जाता हूँ, desktop IP configuration DHCP, 10.153, for example, यहाँ पर जाके देगो, same process, 10.154, clear, तो यह देजिस पे, server PCs पा IP address provide करता है, आप हम चेक करें, क्या packet send हो रहा है या नहीं हो, यहाँ पर रखक क्याना से, इसका कौन सा IP address था, 192.168.10.153, कहाँ भेजना हूँ है, 192.168.10.153, जी है, PC 10 से PC 7 पे, successful transmission, PC 8 से PC 7 पे, जी हा, successful transmission, is it clear, यह business का IP address, server की help से PC को provide रहता है, अब एक और importance है, server के, for an example, HTTP protocol में यह कुछ, HTML का code लिखा हूँ है, अकर मुझे यह run कर रहा है, मतलब यह service किसके पास है, यह service किदार, server के पास है, यह welcome to packet tracer 5.10.153, में लिखा हाता हूँ, welcome to packet tracer, अब में cat रहा, इसको complete कर गिया, इसका IP address वाँदा था, 192.168.10.153, जी होगी, जी है, PC 10 में जाता हूँ, PC 10 के web browser, यहाँ पर होगा IP address लिखा, सर्वर जा, 192.168.10.254, अब देख सकते हो, packet tracer 5.10, welcome to packet tracer, नहीं आपे change किया, मतलब server की service को जी access करनी है, आपको क्या देना है, उसका server का IP address देना है, और server का IP address को information available होगी, clear, और example में server के STTPS में जाकर welcome to packet tracer की जगा, यह change करके, ऐसा लिखता हूँ, welcome to my channel, शानुराण, is it clear, fine, अब दिखते हैं क्लिक ऐसे response कर रहा है, इसी 10 में चलागे, मैंने जैसे किया, welcome to my channel, is it clear, fine, I hope so, यह basic lecture आपको पता चल गया हो, in case कुछ query है, आप मुझे मुझे comment section में पूँच लीजेगा, और हाँ request लेके same to same, आप implement करने की पूशिश करना, implement करेंगे तो आपको कुछ query हैगी, और हाँ channel को subscribe ने कर देंगे, fine, okay, thank you, thank you very much. इंगे कि पंगे ट VSttफभy कै इंगा बारे मुझे आपकों देंगे आपकों तो आपईश, वायकोंत्त, पितित्स दिए में भूमत्त… झाल झाल